मैंने मंत्री जी इतना लंबा है उत्तर पड़ावा माना गया है मानिये परस परस बूच ले मैं पूच लूच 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 मानिये अज्यक्स मोदे खंड तीन के उत्तर नुसर 31 किसानों की जमिन निलामी हुई है क्या सरकार करजा नहीं चुकाने वाले किसानों की कुर्की वो निलाम की की के जमीने पूनर किसानों को लोटाने का विचार रखती है यदी हा तो कब तक और नहीं तो क्यों दूसरा और खुछ लूच वर्तमान में जिन किसानों का राष्टिक रत बेंक शिडूल बेंक तता आर्बे मानिये मानिये सदेश ये प्रस ने अलग-अलग विवागों से संब्लिश संबन दिता है आयोजना के संब्द में मंत्री जी जबाब देपाएंगे इसलिए इस प्रसिक पूत लें अनिता इस पूत को दूसरे मात्यम से लेका है नहीं मैं इनके ये आयोजना के मंत्री है न कोपरेट्व के मंत्री है न उनके आपको उत्तर जाएगा उत्तर नहीं आ पाएगा समझे बात को एक बार आजए आप पूछ ले मानिय मंत्री जी बताए वर्त ने शेकन तीन ने है एक का बाँ दूसरा पूछ लेंगे सामाने किसाने द्वारा बैंकों का रंड नहीं चुकाने के नियमानुसर जो कुर्की की बात है उसके लिए सरकार ने बहुत चंती ते और मानि मुखे मंत्री जी ने हमारी सरकार ने वर्स 2023 चॉईस के बजट करशी में रास्तान फॉर में डेविट रिलीफ एक्ट का गठन किया और ये एक्ट हम लोग लेकर आने की घोशना की जिसके अंतरगत रिटायर हाई कोर्ट जज को डेविट रिलीफ कमिशन का अध्यक्ष नीट किया जाना प्रस्तावीत है उतके अलवा जो कुर्की से सम्मंदी जो नियमे इनके अंदर संशोधन करके ठोस नियम इस प्र सानी कुछे जो ऑवा जो घास्तिकरत बेंक शिरुए बैंक टता आरबीए से जुड़े हुए कर्षकों का जो करज़ा पकाया चलरा जे रहा है उनकिसानों का अब करजा लोटाना है अत्वा नहीं यदे नहीं तो वर्तमान में करज मापी की पादिश में परदेश में जिन इस बाद पौछ रहे हैं सीडिव बाद का स्टेट कॉवर्मेंट नहीं है तो सीडिव बाद में स्टेट गौर्मेंट क्या खरी अग्ला पनस लो